हेलो दोस्तों, भारत में जितनी भी बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनीज है, मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज है, उन सभी में fitter की आवश्यकता होती है और उन सभी में काम करने वाले व्यक्ति ITI fitter trade से ही होते हैं, जो कि हर छोटे छोटे पार्ट्स को मिलाकर एक बड़ी मशीन बनाते हैं। आज हर जगह, हर शहर में किसी ना किसी प्रकार की कोई ना कोई फैक्ट्री होती है और उस फैक्ट्री के अंदर कोई ना कोई प्रोडक्ट तैयार होकर बाहर निकलता है। ऐसे में उन प्रोडक्ट्स को तैयार करने में मशीनों का ही इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों, उन मशीनों को भी कोई ना कोई कंपनीज में बनाया गया है। तो दोस्तों, उन कंपनीज में उन मशीनों को बनाने के लिए एक fitter काम में आते हैं। आज ITI में fitter trade काफी ज्यादा पॉपुलर ट्रेड बन गया है और बहुत सारे स्टूडेंट अपने टेंथ और ट्वेल्थ के बाद ITI fitter trade में जाना चाहते हैं। तो दोस्तों, आज के इस स्पेशल वीडियो के अंदर मैं आप सभी को फुल डिटेल में बताने वाला हूँ कि iti trade क्या है, ITI trade के अंदर हमें क्या-क्या काम करना होता है, ITI trade के अंदर हमें क्या-क्या सीखने के लिए मिलता है, ITI trade में एडमिशन लेने के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, ITI का fitter trade करने के लिए कौन-कौन से कोर्सेज मार्केट में अवेलेबल है, उन course को करने के लिए कितने रुपीस का खर्च आएगा, कितना समय लगेगा, course कंप्लीट कर लेने के बाद आप कौन-कौन सी कंपनीज में जॉब हासिल करोगे, वहां पर आपको पर मंथ कितने रुपीस की सैलरी मिलेगी। और दोस्तों, मैं एंड में आपको ये भी बताऊंगा कि course कंप्लीट कर लेने के बाद आप कौन-कौन से बिजनेस स्टार्ट करके लाखों रुपए की कमाई हर महीना कर सकते हो। तो चलो इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और fitter trade के बारे में फुल डिटेल में जान लेते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको ये बता देता हूँ कि ITI का fitter trade क्या है और fitter trade के वर्कर का क्या काम होता है। दोस्तों, fitter trade mechanical engineering से जुड़ा हुआ course होता है जो कि मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के अंतर्गत आता है और यह course ITI trade में बहुत ही ज्यादा पॉपुलर course है। fitter trade में अलग-अलग प्रकार होते हैं, जैसे कि locomotive fitter, mechanic fitter, bench fitter, mine fitter, petrol diesel fitter, pipe fitter, maintenance fitter, die fitter, auto fitter, turbine fitter, assembly fitter और इलेक्ट्रिक fitter. और ये सारे प्रकार के fitter trade आपको फ्यूचर में बहुत ही ज्यादा काम आने वाले हैं, क्योंकि एक fitter का काम ये होता है कि जो भी फैक्ट्री होती है उसके अंदर अलग-अलग प्रकार की मशीन्स होते हैं। तो दोस्तों, उन मशीन को असेंबल करने का काम एक fitter का होता है। सिंपल भाषा में बताऊं तो छोटे-छोटे पार्ट्स को कनेक्ट करके एक बड़ी मशीन तैयार करने का काम fitter का होता है, ताकि जो भी मशीन है वो अच्छी तरीके से काम कर सके और मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के अंदर कोई प्रॉब्लम ना आ सके। जो fitter होता है वो एक मैकेनिकल इंजीनियर के अंतर्गत काम करता है। जो मैकेनिकल इंजीनियर बोलता है उसके हिसाब से fitter अपना काम करता है और एक fitter फ्यूचर में मैकेनिकल इंजीनियर भी बन सकता है।
तो दोस्तों अभी हम लोग ये जान लेते हैं कि एक fitter trade के अंदर हमें क्या-क्या सीखने के लिए मिलता है। दोस्तों iti trade के अंदर आपको थ्योरी और सबसे ज्यादा प्रैक्टिकल नॉलेज दिया जाता है, क्योंकि iti के अंदर आपको सब कुछ काम प्रैक्टिकली करना होता है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको प्रैक्टिकल नॉलेज बहुत ही ज्यादा दिया जाता है, जिसमें आपको फाइलिंग करना सिखाते हैं, ड्रिलिंग करना सिखाते हैं, कटिंग, मापना, reaming, threading, taping, welding, grinding, turning और मशीन को असेंबल करना सिखाते हैं। एक अच्छा fitter बनने के लिए आपको फिटिंग के सारे टूल्स को अच्छी तरीके से इस्तेमाल करना आना चाहिए। fitter trade के अंदर आपको सब कुछ सिखाया जाता है कि पाइप को कैसे फिट करते हैं, ड्रिलिंग कैसे करते हैं, वेल्डिंग कैसे करते हैं और दोस्तों सब कुछ आपको fitter trade के अंदर फुल डिटेल में सिखाया जाता है। अभी दोस्तों हम लोग ये जान लेते हैं कि iti का fitter trade करने के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, यानी कौन-कौन सा स्टूडेंट fitter trade कर सकता है। दोस्तों iti का fitter trade करने के लिए आपको मिनिमम टेंथ पास आउट होना कंपलसरी है। टेंथ के बाद आप डायरेक्टली fitter trade कर सकते हो, लेकिन मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप अपनी पहली बारहवीं कंप्लीट करो, उसके बाद ITI fitter trade करो, क्योंकि मार्केट में इतना ज्यादा कंपटीशन हो गया है कि जिसका भी एजुकेशन ज्यादा होगा उसको जॉब पर रख लेंगे। इसलिए अगर आप ट्वेल्थ पास होके iti का course करोगे तो दोस्तों टेंथ पास होने वाले स्टूडेंट के बजाय आपको जॉब मिल जाएगी। इसलिए बारहवीं पास होने के बाद iti का fitter trade करना। iti का fitter trade करने के लिए एज लिमिट भी है, जिसके अंदर आपकी एज मिनिमम चौदह साल के ऊपर होनी चाहिए और मैक्सिमम चालीस साल के अंदर होनी चाहिए। चालीस साल के ऊपर वाले पर्सन iti का fitter trade course नहीं कर सकते। iti का fitter trade करने के लिए कोई परसेंटेज का क्राइटेरिया नहीं है, जस्ट आपको अपनी टेंथ या फिर ट्वेल्थ पास आउट करनी है, उसके बाद आप तुरंत iti का fitter trade में एडमिशन ले सकते हो। तो दोस्तों बस इतना ही एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है iti का fitter trade करने के लिए। तो दोस्तों अभी हम लोग ये जान लेते हैं कि fitter बनने के लिए हमें कौन सा course करना पड़ेगा, उसको करने के लिए कितना समय लगेगा और उसकी कितने रुपीस की फीस आएगी। दोस्तों एक बेस्ट fitter बनने के लिए आपको iti का fitter trade करना होता है, जिसका duration टू इयर्स का होता है, जिसमें हर छह महीने के बाद एक एग्जाम होता है। मतलब इन दो सालों में टोटल चार एग्जाम होगा। और दोस्तों ITI fitter के बहुत सारे प्रकार होते हैं, जिसमें से कोई भी एक प्रकार आपको चूज करना है। और iti के fitter trade के अंदर आपको प्रैक्टिकल नॉलेज सबसे ज्यादा दिया जाता है और प्रैक्टिकल पर सबसे ज्यादा ध्यान दिया जाता है। अगर दोस्तों हम लोग इस course की फीस की बात करें तो दोस्तों इस course को करने के दो तरीके हैं।
एक तो दोस्तों आप अपने टेंथ में या फिर ट्वेल्थ में अच्छे मार्क्स से पास करो और गवर्नमेंट कॉलेज के अंदर एडमिशन ले लो या फिर आप प्राइवेट कॉलेज में एडमिशन ले लो। अगर आप गवर्नमेंट कॉलेज के अंदर एडमिशन लेते हो तो दोस्तों आपको एक रुपए इसकी भी फीस नहीं देनी होती, पूरा खर्च गवर्नमेंट उठाती है। और दोस्तों अगर आप प्राइवेट कॉलेज के अंदर एडमिशन ले लेते हो तो दोस्तों प्राइवेट कॉलेजेस के अंदर फुल टू ईयर्स की फीस तीस हजार रुपीज तक की होती है। अभी दोस्तों हम लोग ये जान लेते हैं कि एक fitter ट्रेड कंप्लीट कर लेने के बाद आप कौन कौन सी कंपनीज में किन किन पोस्ट पर जॉब हासिल कर सकते हो और वहां पर आपको पर मंथ कितने रुपीस की सैलरी मिलेगी। दोस्तों ITI का fitter ट्रेड कंप्लीट कर लेने के बाद दुनिया की जो भी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, चाहे वो कार बनाने वाली कंपनी हो, ऑटो बनाने वाली कंपनी हो, छोटे मोटे मशीन बनाने वाली कंपनी हो, कोई भी कंपनी हो जो एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, उस कंपनी के अंदर आप जॉब हासिल कर सकते हो। कंपनीज में अलग अलग पोस्ट होते हैं, जैसे कि fitter general post, welder post, mechanical fitter post, pipe fabricator post, plant maintenance fitter post, machine operator post और टेक्नीशियन के पोस्ट पर जॉब हासिल कर सकते हो। अगर दोस्तों हम लोग ITI fitter के पर मंथ की सैलरी की बात करें तो दोस्तों एक ITI fitter को एज अ फ्रेशर दस हजार रुपए की सैलरी दी जाती है। जिससे उसके पास टू इयर्स का एक्सपीरियंस आता है तो दोस्तों उसको अठारह से बीस हजार रुपए की सैलरी पर मंथ दी जाती है। और दोस्तों जैसे आपके पास पांच साल के ऊपर का एक्सपीरियंस आ जाता है तो दोस्तों एक fitter को पर मंथ पच्चीस हजार रुपए से लेके तीस हजार रुपए की सैलरी दी जाती है। और ज्यादा सैलरी पाने के लिए आप जॉब करते करते मैकेनिकल इंजीनियरिंग के लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर दोस्तों आप fitter ट्रेड कंप्लीट कर लेते हो तो दोस्तों आपको मैकेनिकल इंजीनियरिंग में डायरेक्ट सेकेंड ईयर में एडमिशन मिल जाएगा। तो दोस्तों बस आपको अपना मैकेनिकल इंजीनियरिंग का फुल course कंप्लीट करना है, उसके बाद आपको एक मैकेनिकल इंजीनियर की पोस्ट मिल जाएगी और वहां पर आपको आराम से चालीस हजार रुपए से लेके साठ हजार रुपए की सैलरी पर मंथ दी जाएगी। और दोस्तों मैंने ITI के ऊपर अलग से एक सेपरेट वीडियो बनाया है जिसकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अभी दोस्तों हम लोग ये जान लेते हैं कि ITI का fitter ट्रेड कंप्लीट कर लेने के बाद हम कौन कौन से बिजनेसेस स्टार्ट करके लाखों रुपए की कमाई हर महीना कर सकते हैं। दोस्तों ITI का fitter ट्रेड कंप्लीट कर लेने के बाद आप खुद इलेक्ट्रीशियन की सर्विस स्टार्ट कर सकते हो, आप अपनी खुद की हार्डवेयर शॉप ओपन कर सकते हो, आप अपना खुद का गैरेज ओपन कर सकते हो। ITI का fitter ट्रेड कंप्लीट कर लेने के बाद आप प्लम्बर का काम भी कर सकते हो। इसके साथ साथ आप वेल्डिंग का शॉप भी ओपन कर सकते हो। आप होम सिक्योरिटी सर्विस स्टार्ट कर सकते हो जिसमें आप कैमरा फिटिंग की सर्विस स्टार्ट कर सकते हो, घर को डिजिटल बनाने की सर्विस स्टार्ट कर सकते हो और बहुत सारे पैसे हर महीना कमा सकते हो। इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन जब आपका बिजनेस सेट हो जाएगा तो दोस्तों आप हर महीना एक लाख रुपए के ऊपर का प्रॉफिट बड़ी आसानी से जनरेट कर पाओगे। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आज का वीडियो आपके काम आ गया होगा। इस वीडियो को शेयर करके लोगों की मदद करो। आपका प्यार देने के लिए और ऐसे वीडियो हर रोज देखने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। धन्यवाद।